कि चैंड नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ेंगे नेट वर्क डिवाइसिस यानि के नेटवर्क प्रणालियों के बारे में तो हम नेटवर्क के कुछ मेंडेट्री कंपोनेंट्स जो आवश्यक्षक नेटवर्क में में चाहिए ही होते थे जिसे cable हमने पढ़ा या फिर network operating system हमने पढ़ा तो ये जो components हम पढ़ने वाले हैं इन्हें छोटे network के लिए compulsory तो नहीं कहा जा सकता लेकिन फिर भी कुछ parts ऐसे हैं जिनके बिना काम चलता नहीं है और कुछ परिस्तितियों में इनकी जरूरत हमको पढ़ती ही है यूँ समझ लिजिए कि network में जिन प्रणालियों काम उपयोग करते हैं वो network devices कहलाती हैं कई सारी devices हैं उन में से कुछ हम पढ़ेंगे सबसे पहले हम बात करते हैं hub की तो जब कभी दो या दो से ज़्यादा computers को आपस में connect करना हो तो वो hub की साहता से ही connect होंगे क्योंकि देखिए जैसे मान लिजिए कि तीन computers हैं अब तीन computers को आपस में connect करना है तो तीनों में से अपनी-अपनी cable लिख ली जैसे computer number 1 उसकी अपनी cable आई connect होकर computer number 2 से उसकी खुद की एक cable connect होकर आई computer number 3 से उसकी खुद की तीसरी cable connect होकर आई है अब इन तीनों cable को कैसे जोड़ें आपस में मतलब एक छोड़ तो computer से जोड़ा है जैसे computer 1 से जोड़ी हुई computer का एक छोड computer 2 से जोड़ा हुआ computer 3 से जोड़ा हुआ computer 3 का तीसरा छोड़ अब जो दूसरे छोड के हम बात करें दूसरे end की तो वो end हम कहां जोड़ेंगे तो वो end जाकर जोड़ता है इन hub में मैं इसको ओधोड़ा अब कलपना नहीं कर पा रहे होंगे तो मैं दिखा के डाइग्राम एक्स्प्रेंट कर देता हूं देखिए यह जैसे एक कंप्यूटर है इस से यह केबल निकली इस लेप्टॉप से यह केबल निकली इस लेप्टॉप से भी यह केबल निकली अब तीनों को आपस में कनेक्ट करना है तो यह जो दूसरा छोड जो है वो हम किसमे लगा है तो दूसरा छोड जाके एक end इससे जुड़ा है अगली केबल का एक end इससे जुड़ा है अगली केबल का एक end इससे जुड़ा है दूसरा छूर हब से जुड़ा हुआ है तो देखिए तीनों आपस में connect हैं लेकिन directly connected नहीं है प्रत्यक रूप से connected नहीं है वो हब के माध्यम से connected है तो यह है हब का रो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और एकी आठ तो ये तो अपलिंग का पोर्ट हो गया ये फिलाल इसमें कुल मिला कि ये पोर्ट्स अवेलेबल हैं जिनमें इनमें कंप्यूटर जोड़े जा सकते हैं ये डिवाइसे लैप्टॉप जोड़े जा सकते हैं तो ये ये बात यहां पर बता ही हुई है एक नेटवर्क हब का प्रियोग किया जाता है दो या दो से जादा कंप्यूटर को आपस में जोडने के लिए और LAN में इस तरह के connection point हमें चाहिए ही होते हैं जो की hub हब से receive होते हैं कुल में लागे क्यूं समझ लेजिए सारे computer सतनी अपनी cable के साथ इस hub में जाके जोड़ जाएंगे और वो आपस में connected होंगे लेकिन इसके मात्यम से जैसे मैंने आपको भी इस डाइगराम में बताया तो यह सारे आपस में connected है लेकिन hub के मात्यम से तो यह था hub अब हम बात करेंगे अगले network device की उसका नाम है bridge तो कई बार ऐसी भी आवशकता होती है जब हमें दो network आपस में connect करने हों जैसे मैं आपको यह डाइगराम से सम्झाता हूँ यह देखिए यह रहा एक network यह तीन computer आपस में अलग connected है और यह तीन computer आपस में अलग connected है यह अलग network है यह अलग LAN है और यह अलग LAN है अब कभी ऐसे जरूत पड़ती है कि इन दोनों LAN को इन दोनों network को आपस में जोड़ना हो तो फिर इस bridge की सायता लेनी होगी तो यूँ समझ लीजिए कि bridge है कैसे device है जिसके माध्यम से हम दो अलग-अलग LAN को दो अलग-अलग network को आपस में जोड़ सकते हैं यह देखिए यह रहा network 1 LAN 1 यह network 2 LAN 2 और इनको जोड़ा गया है इस device की help से bridge की सायता से तो यही बात यहां बताई हुई है bridge a network bridge is a computer networking device which is used to connect two LAN जिसके सायता से हम दो LAN को आपस में connect कर सकते हैं it creates a single aggregate network from multiple communication यहां यह बात समझने वाली है कि जब यह दो network आपस में connect हो जाएंगे तो यह aggregate network कहला था aggregate मतलब common network common network मतलब यह आपस में connect हो गया है तो अब यह अलग अलग नहीं रहे दिख अलग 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 रहे हैं यह अलग network दिख रहा है वो अलग network दिख रहा है लेकिन connect होने के बार अब आंतरिक रूप से यह common network हो गया है मतलब इनका data इनके लिए अलग नहीं है और इनका data इनके लिए अलग नहीं है तो ये है bridge bridge के बाद अगली network device की बात करें तो वो है router देखिए जो काम bridge का है लगबग वही काम router का भी है याने networks को आपस में जोड़ना फिरसे मैं बता दूँ router कुछ माइनों में bridge से ज़्यादा शक्तिशाली माना जाता है क्योंकि एक बात मैं आपको बता दूँ कि ये 2 से ज़्यादा networks को जोड़ सकता है पहली बात तो ये 2 से ज़्यादा networks को जोड़ सकता है उस माइने में जादा powerful है bridge से दूसरी बात इसका mostly use होता है internet से connection लेने में जब हम कभी internet का घर में connection लेते हैं तो हमें broadband का एक router दिया जाता है broadband का connection दिया जाता है जिसे मैं इस तरह बता देता हूँ आपको यह देखिए यह जिसे आपने internet connection लिया तो internet की cable हमको मिली और साथ में router मिला अब इस router से cable लगा कर आप एक computer चलाना चाहते हो तो यह cable सीधी computer में जोड़ दो इस internet चलाना हो cable एक computer में तो यह cable इस से लगा कर सीधे इस computer में जोड़ दो यह इसकी ज़रुरत नहीं है लेकिन यहाँ पर क्योंकि कोई व्यक्ति दो computer चलाना चाह रहा है दो computer तो फिर उसने hub लगाया router को जोड़ दिया hub से और hub से दो अलग connection नकल गए यहाँ देखिए एक, दो, तीन, चार, यह कुछ slots खाली है चाहें तो आप और computer भी जोड़ सकते हैं तो यह internet जो आ रहा है वो इसको भी मिलेगा, इसको भी मिलेगा यदि आप कुछ connections और जोड़ोगे तो यह उसको भी मिलेगा तो यह यहाँ पर आप देखिए router कैसे भूने काने बारा है, एक तरफ तो router के internet है अपने आप में एक van है यह wide area network है और एक तरफ अपना छोटा सा LAN फिर से देख लीजिए router की एक तरफ internet है जो की wide area network है और एक तरफ अपना छोटा सा यह LAN इसी router से आप यह दो आप देख रहा है antenna निकलें, antenna यह wifi के है अब यह तो internet चली रहा है सांत में यह wifi भी share कर सकता है तो आप laptop पे भी बिना किसी तार को जोड़े इस wifi का use कर सकते हो mobile पे भी बिना किसी तार को जोड़े इस wifi का use कर सकते हो internet का use कर सकते हो तो कुल मिलाके यह इस तरह से वर के आपर करता है अब वहीं bridge में क्या समस्या थी मैं आपको बताओं समस्या नहीं कह सकते bridge की limitation बोल सकते हैं कि bridge में हम दो network को connect तो करते थे लेकिन bridge में ऐसा नहीं हो सकता कि एक तरफ internet हो और एक तरफ हमारा network हो bridge की सीमाएं ये है कि पहली बात तो network दो ही होने चाहिए दूसरी बात ये कि दोनों तरफ topology समान होनी चाहिए topology आप अलग लगनी रख सकते कि एक तरफ वैन हो एक तरफ लैन हो जबकि router इस माइने में ज्यादा powerful है कि router में हम एक तरफ internet है आप internet की तो हम तुलना करी नहीं सकते हैं आपने छोटे से lens से हमारे सिलंड में केवल दो नेट कम्प्यूटर है और internet पैनिगनाथ कम्प्यूटर है तो internet की topology से हमारी topology का तो कोई mail ही नहीं है हमारी topology कुछ भी नहीं है internet के सामने तो router एक तरफ तरफ तो internet को manage कर रहा है हैं बड़े network को और एक तरफ हमारा छोटा सा network है तो और तीसरा भी चाहो तो आप wifi के through network एक बना सकते हो होट मोबाइल पे शेयर कर लीजिए internet या फिर आप laptop पे शेयर कर लें तो इस तरीके से router ज्यादा capable है in comparison of bridge next networking devices gateway यहां पर मैं बात बता दूँ कि जिस तरह से हम पढ़ रहे हैं तो उसी तरह से उनकी compatibility भी है मतलब जैसे सबसे पहले हमने bridge पढ़ा bridge का काम है network को connect करना router का काम भी है network को connect करना यहां पर मैं gateway लिए आपको पढ़ाने वाला हूं बताने वाला हूं उसका काम भी है network को connect करना यह सब समानता है लेकिन सबसे कम capacity का था bridge उससे ज्यादा capacity का हमने पढ़ा router और उससे ज्यादा capacity का है gateway अब आप यूं समझ लीजिए कि gateway की साहता से भी हम dissimilar kind के network को जोड़ सकते हैं और वह भी बहुत ज्यादा network हो बहुत बड़े सतर पर काम हो तो इस तरह के gateway के हमें आवशकता पढ़ सकती है इस diagram को देखकर मैं समझाता हूँ देखिए जैसे ये अलग-अलग तरह के network हैं ये एक router लगा हुआ है इससे दू laptop जुड़े हैं ये अगला router लगा है इससे दू laptop जुड़े हैं ये तीसरा router इससे दू laptop जुड़े हैं ये एक router है जिससे एक mobile है और एक laptop जुड़ा हुआ है और दिखिए चार राउटर्स हैं, एक, दो, तीन और ये चार, अब ये चारो राउटर्स जुड़े हुए हैं इंटरनेट से, लेकिन इंटरनेट से डारेक्ट ये नहीं जुड़ सकते, इन्हें जुड़ने के लिए बीच में गेटवे की ज़रूरत होती है, जैसे अभी हमन कि पिशले एक्जाम्पल्स मेंमोटे-मोटे तोर पर शमझ लिया था कि ये राउटर्स इंटरनेट से lovely है, क्योंकि उस समय में गेटवे को लेकर हमें पता नहीं था और नम उस समय की बात करना चाहा रहे थे, तो ये राउटर्स जो इंटरनेट सेιο्में अने ऐ तो just direct connect नह बागर दुशबहें दैसे लिए वही का के बाले मातिम हैं जैसे आप इंटरिटलकंगे केंचने बागर के बागर के issues को मीधे सकते हैं अधि कम लिए बागर को सकते हैं लिए पूंब segments में आहरे तो सुझत बागर के बागर केम आःकल चाहिए तो बगर के बादेया करी। नहीं को बगर के करन है। आप चाहिए तो बगर के बादेया फ़ाये और नहीं को पडेयर चाहिए..? इस antenna के through भी internet access हो सकता है बगर किसी cable के तो internet cable से भी चल सकता है बगर cable के भी router दोनों तरह सक्षन है वो cable के through भी connection दे सकता है बगर cable के भी connection दे सकता है यह router जित्ते भी आप देख रहे हैं और यह router internet से connected है और किसके मात्यम से connected है यह सब gateway के मात्यम से connected है मोटे तोर पर मैं आपको समझा दूँ कि जब हम लोग जैसे कोई इंटरनेट कनेक्शन लेते हैं मानलों आपको पताना है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर याने इंटरनेट सेवा प्रदाता याने जिस कमपनी से हम इंटरनेट कनेक्शन लेते हैं वो ISP कहलाती है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर कहलाती है तो यह usually जो gateway है वो उनके पास होता है, companies के पास और इस gateway के माध्यम से ही वो अमनों को यह router प्रोवाइट करते हैं gateway के माध्यम से ही router प्रोवाइट करते हैं और फिर हम उन router के माध्यम से अपनी devices पे internet चलाते हैं computer पे, laptops पे, mobiles पे तो यहां देखिए, यह gateway भी connection का ही काम कर रहा है एक तरफ internet है, दुसरे तरफ यह कई सारे routers दे रखे हैं तो यही चीज़ यहां बताई हुई है gateway के बारे में gateway एक ऐसी networking device है जो कि dissimilar kind के networks को जोडने का काम करती है gateway का नाम इसलिए भी gateway होगा क्योंकि यही से internet के distribution की शुरूबात होती है यही entry है और यही exit point है network का यही चीज़ यहां बताई है कि gateway is a network component that works as entry and exit point of the networking system gateway ही एक ऐसा network component है जो entry और exit का का काम करता है याने यूँ समझ लीजे कि internet distribution की कही ना कहीं शुरूबात थी कड़ी यही है gateway तो कुल मिलाके network devices में हमने कई devices पढ़ी सबसे पहले hub उसके बाद bridge उसके बाद router और उसके बाद gateway जो